Hello friends, success planet में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं Bihar SSC science test का क्वेश्चन, जिसमें टोटल 10 क्वेश्चन है। दोस्तों, आपको 10 सेकंड का समय दिया जाएगा। अगर आपके लिए समय पर्याप्त नहीं है तो आप वीडियो को रोक करके 5 सेकंड और एक्स्ट्रा यानी टोटल 15 सेकंड का समय ले सकते हैं। इससे अधिक आपको समय नहीं लेना है। आपके सामने फर्स्ट क्वेश्चन है। फर्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोजन के समस्थानिक होते हैं। दोस्तों, हाइड्रोजन के जो समस्थानिक होते हैं तीन होते हैं टोटल। पहला होता है प्रोटियम, दूसरा होता है ड्यूटेरियम, तीसरा होता है ट्राइटियम। भारी जल जो बना होता है D two O, deuterium oxide. दूसरे नंबर पे जो समस्थानिक है ड्यूटेरियम, इसी से बना होता है। तो हमारा जो सही आंसर होगा ए ऑप्शन तीन। हाइड्रोजन के जो समस्थानिक होते हैं तीन टोटल होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट इकाई है, दूसरे नंबर का क्वेश्चन है। तो सही आंसर जो इसका होगा दोस्तों, इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो इकाई है विद्युत ऊर्जा की, बी ऑप्शन सही है। और अक्सर एग्जाम में इसका वैल्यू पूछा जाता है, इसका वैल्यू भी आप याद रखिएगा। इसका जो वैल्यू होता है 1.6 गुना दस का पावर माइनस उन्नीस जूल होता है। 1.6 गुना दस का पावर माइनस उन्नीस जूल होता है इलेक्ट्रॉन वोल्ट, इलेक्ट्रॉन वोल्ट विद्युत ऊर्जा की इकाई और इसका वैल्यू होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, विटामिन ई का रासायनिक नाम है। यहाँ पर सी ऑप्शन में दिया हुआ है टेकोहॉल। विटामिन ई का जो रासायनिक नाम होता है टेकोफेरॉल होता है, जो कि गलत है। सी ऑप्शन गलत है। और इन यहाँ जो सही आंसर होगा डी इनमें से कोई नहीं, क्योंकि कोई ऑप्शन में नहीं दिया हुआ टेको टेकोफेरॉल। जैसे फर्स्ट ऑप्शन में साइनोकोबालामिन, तो यह होता है विटामिन बी बारह का रासायनिक नाम। और बी ऑप्शन में रेटिनॉल, तो यह होता है विटामिन ए का रासायनिक नाम। और विटामिन ई का रासायनिक नाम टेकोफेरॉल होता है। दोस्तों, अगर आप लोग 10 में से 7 सही बना पाते हैं तो आपकी तैयारी साइंस में अच्छी है। और अगर आप जितना भी बना पाते हैं कमेंट में ज़रूर जवाब दीजिएगा। 10 में से 7 या 8 या 10 आप बना पाते हैं तो कमेंट में ज़रूर जवाब दीजिएगा ईमानदारी से। फोर्थ क्वेश्चन आपके सामने है। फोर्थ क्वेश्चन है, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को कहा जाता है। ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को जो कहते हैं शुष्क बर्फ कहते हैं। हमारा जो सही आंसर होगा सी ऑप्शन ड्राई बर्फ, या ड्राई मीन्स सूखा बर्फ। तो सही आंसर सी ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, सूरज से प्राप्त ऊर्जा का स्रोत है। सूरज से प्राप्त ऊर्जा का जो स्रोत है नाभिकीय संलयन होता है। जैसे बी ऑप्शन में दिया हुआ रासायनिक संलयन, ये बिल्कुल गलत है। यहाँ पर ना, नाभिकीय फ्यूजन, न्यूक्लियर फ्यूजन और नाभिक न्यूक्लियर फ्यूजन दो ऑप्शन दिया हुआ है, या नाभिकीय संलयन एवं नाभिकीय विखंडन का इंग्लिश नेम दिया हुआ है। अक्सर एग्जाम में नाभिकीय संलयन एवं विखंडन से जो क्वेश्चन पूछा जाता है इसका इंग्लिश नेम दे दिया जाता है, क्योंकि यह बहुत ही कंफ्यूजन नेम है इस कारण से। तो दोस्तों अगर आप इसको याद रखना चाहते हो तो इस तरह से याद रख सकते हैं। जैसे हिंदी वर्णमाला में यर लव यानी वह पहले होता है, इसके बाद स होता है। इसी तरह इंग्लिश अल्फ़ाबेट में आई पहले होता है और यू बाद में होता है। तो आपको याद रखना है इस तरह से ऑर्डर में, जैसे आई है तो आई पहले होता है, तो आई जो यूज होगा यानी fission, F I double S F I S double S I O N, fission जो यूज होगा दोस्तों विखंडन के लिए, और F U S I O N यानी यू जो यूज होगा संलयन के लिए। तो सी ऑप्शन में है नाभिकीय फ्यूजन, न्यूक्लियर फ्यूजन, ये जो यूज होगा संलयन के लिए, नाभिकीय संलयन। इस तरह से आप याद रख सकते हैं। यहाँ पर यू दिया हुआ जो कि इंग्लिश अल्फ़ाबेट में लास्ट में होता है और हिंदी वर्णमाला में सब बाद में होता है, तो यह नाभिकीय संलयन के लिए यूज होगा। इस तरह से आप याद रख सकते हैं। हमारा जो सही आंसर होगा सी ऑप्शन, नाभिकीय फ्यूजन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई है। दूरी मापने की जो सबसे बड़ी इकाई है पारसेक है, और प्रकाश वर्ष का तिगुना होता है पारसेक, तो इसलिए सबसे बड़ी जो इकाई होगी पारसेक। सही आंसर बी ऑप्शन होगा। सातवां क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित में कौन सा सही है? जैसे फर्स्ट ऑप्शन में नीली क्रांति, तो नीली क्रांति जो संबंधित है मछली उत्पादन से, यहाँ कुक्कुट पालन है जो कि गलत है। हरित क्रांति है फसल उत्पादन, यानी इसमें सबसे अधिक प्रभावित गेहूं था और फल उत्पादन यहाँ है जो कि गलत है। श्वेत क्रांति, श्वेत क्रांति दूध उत्पादन से संबंधित है। इसके बाद डी ऑप्शन में रजत क्रांति, तो अंडा उत्पादन, ये बिल्कुल सही है। इसका जो सही आंसर होगा डी ऑप्शन रजत क्रांति। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, आठवां क्वेश्चन है, फाइकोलॉजी किसका अध्ययन है? तो फाइकोलॉजी में जो अध्ययन किया जाता है शैवाल का, लेकिन ऑप्शन में शैवाल यहाँ पर नहीं दिया। फर्स्ट ऑप्शन में कवक, तो यह माइकोलॉजी से संबंधित है। इसके बाद है सी ऑप्शन में इकोलॉजी, शावक यहाँ पर कुछ भी नहीं है, अध्ययन से संबंधित नहीं है। इकोलॉजी तो यह पारिस्थितिकी का अध्ययन कहलाता है। डी ऑप्शन में अलगी, तो शैवाल का इंग्लिश नेम दिया हुआ है, अक्सर एग्जाम में इसका इंग्लिश नेम दिया जाता है, तो इसलिए हम भी ऑप्शन में इंग्लिश नेम इसका दिए हुए हैं, तो डी ऑप्शन इसका सही होगा। नाइन्थ क्वेश्चन आपके सामने है, सौरमंडल का सबसे छोटा उपग्रह है। यहाँ पर फेबोस एवं डिमोस जो दिया हुआ यह मंगल के दो उपग्रह होते हैं और डिमोस जो है सौरमंडल का सबसे छोटा उपग्रह है। आप अगर इसको याद रखना चाहते हो तो इस तरह से याद रख सकते हैं। यहाँ पर डी है और यहाँ पर एफ है, तो इंग्लिश अल्फ़ाबेट में डी पहले होता है यानी डी छोटा है और एफ बड़ा है, तो डिमोस छोटा हुआ। साथ ही टाइटन जो है शनि का सबसे बड़ा उपग्रह है। तो हमारा जो सही आंसर होगा D option Deimos. Next question आपके सामने है, ब्रह्मांड में प्रचुर मात्रा में कौन सी गैस है? दोस्तों ब्रह्मांड में जो सबसे प्रचुर मात्रा में गैस जो है हाइड्रोजन गैस है। साथ ही अगर पृथ्वी के वायुमंडल की बात की जाए तो वायुमंडल में जो सर्वाधिक मात्रा में जो गैस है नाइट्रोजन है। तो सही आंसर सी ऑप्शन होगा हाइड्रोजन। आप जितने भी सही बना पाए हैं कमेंट में ज़रूर जवाब दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।